Hello everyone, welcome to Pratik IQ. आज हम लोग देखेंगे बिहार दरोगा स्पेशल physics MCQ series का पार्ट थ्री। तो आते हैं पहले क्वेश्चन पे। पहला क्वेश्चन है, कौन सा दर्पण है जो हमेशा वस्तु का सीधा प्रतिबिंब बनाता है? आपके पास ऑप्शन है, option A plane mirror, option B curve mirror, option C concave mirror अवतल दर्पण, ऑप्शन डी कॉन्वेक्स मिरर उत्तल दर्पण। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी कन्वेक्स मिरर। उत्तल दर्पण हमेशा वस्तु का सीधा प्रतिबिंब बनाता है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। वह धातु जिसके लिए थॉमसन थॉमसन गुणांक शून्य है। आपके पास ऑप्शन है, option A lead, option B copper, option C iron, option D nickel. तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option A lead. Lead का जो थॉमसन थॉमसन कोफिशिएंट होता है वो क्या होता है? जीरो होता है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। एक तरल की कठोरता का मापांक क्या हो क्या होता है? आपके पास ऑप्शन है, option A zero, option B one, option C infinite, option D none of these. तो करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए जीरो। और जीरो क्यों होता है लिक्विड का? क्योंकि हम लोग लिक्विड को कंप्रेस नहीं कर सकते हैं। तो क्या हो जाएगा आंसर? जीरो। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे। एम द्रव्यमान के एक कण का पलायन वेग एस्केप वेलोसिटी किस प्रकार बदलता है? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए एम का power zero, option B M, option C M square, option D M का पावर माइनस वन। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए एम का पावर जीरो, या इसको वन भी लिख सकते हैं। ऐसा क्यों होता है? तो एस्केप वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या होता है? Under under root two G M upon R. तो यहाँ पे एम पे डिपेंड नहीं करता। एम क्या है? Mass of planet, mass of planet है। आर क्या है? रेडियस है। तो एम पे कहीं डिपेंड नहीं करता है। तो कैसे चेंज होगा? M to the power zero. Correct answer हो जाएगा ऑप्शन ए। आप आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। साबुन का बुलबुला किसके कारण गोलाकार आकार प्राप्त करता है? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए इनर्शिया जड़ता, option B pressure, option C surface tension, option D viscosity. तो करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी सरफेस टेंशन, सतह तनाव के कारण साबुन का बुलबुला गोलाकार आकार प्राप्त करता है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
S H M simple harmonic motion में कंपन करने वाले कण की कुल ऊर्जा किसके वर्ग के समानुपाती होती है? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए वेलोसिटी वेग, ऑप्शन बी एक्सेलरेशन त्वरण, ऑप्शन सी एम्पलीट्यूड आयाम, option D none of these. तो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे ऑप्शन सी एम्पलीट्यूड। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। एक लड़की बैठने की स्थिति में झूले पर झूल रही है, अगर वह खड़ी हो जाती है तो झूले की अवधि कैसे प्रभावित होगी? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए अवधि कम हो जाएगी, ऑप्शन बी अवधि अब लंबी होगी, ऑप्शन सी कोई चेंज नहीं होगा, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए, अब अवधि कम हो जाएगी। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर एट पे। साधारण पानी की तुलना में समुद्र के पानी में तैरना आसान होता है। आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए क्योंकि समुद्र तल पर वायुमंडलीय दबाव सबसे अधिक होता है, ऑप्शन बी समुद्र के पानी में होता है नमक, ऑप्शन सी समुद्र के पानी का घनत्व सामान्य पानी की तुलना में अधिक होता है, ऑप्शन डी समुद्र के पानी का घनत्व समान पानी सामान्य पानी की तुलना में कम होता है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी, समुद्र के पानी में तैरना इसलिए आसान होता है कि समुद्र के पानी का जो डेंसिटी होता है वो नॉर्मल वाटर के कंपेयर में अधिक होता है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पे। एक तरल टैंक के तल पर दबाव किस पर निर्भर नहीं करता है? एक लिक्विड टैंक है, उसके फ्लोर पे दबाव किस पर निर्भर नहीं करेगा? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण, ऑप्शन बी तरल का घनत्व density of liquid, option C तरल की ऊंचाई, ऑप्शन डी तरल सतह का क्षेत्रफल। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option D will be the correct answer. जो लिक्विड सरफेस का क्षेत्रफल होता है उस पर डिपेंड नहीं करता है, डेंसिटी पे डिपेंड करेगा, लिक्विड की डेंसिटी पे, हाइट पे डिपेंड करेगा और जी पे भी डिपेंड करता है। तो किस पे डिपेंड नहीं करेगा? जो लिक्विड सरफेस का एरिया है उस पर डिपेंड नहीं करेगा। तो option D will be, D will be the correct answer. अब आते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पे। निम्नलिखित में से किस स्थान पर जी का मान सबसे बड़ा है? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए माउंट एवरेस्ट की चोटी पर, ऑप्शन बी कुतुब मीनार के ऊपर, ऑप्शन सी भूमध्य रेखा पर, ऑप्शन सी अंटार्कटिका में एक शिविर स्थल। तो जी का मान ज़्यादा कहाँ होता है? पोल पे। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी अंटार्कटिका में एक शिविर स्थल, शिविर स्थल पे। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन पे।
यदि वी जीरो पृथ्वी की सतह के करीब एक गोलाकार कक्षा में एक उपग्रह का कक्षीय वेग यानी ऑर्बिटल वेलोसिटी हो और वी ई पृथ्वी के लिए पलायन वेग एस्केप वेलोसिटी हो, तो उन दोनों के बीच में क्या रिलेशन होगा? तो क्या रिलेशन होता है? वी वी ई जो होता है root two times escape velocity के बराबर होता है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। और ये क्यों होता है? तो जो ऑर्बिटल वेलोसिटी होती है ना, जो ऑर्बिटल वेलोसिटी होती है इसका फॉर्मूला होता है under root G M upon R, और एस्केप वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या होता है? Under root two G M upon R. तो इन दोनों से रिलेशन क्या आता है? V E equal to root two times orbital velocity. तो करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे। यदि पृथ्वी तेजी से घूमती है तो ध्रुवों पर गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण क्या होगा? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए इंक्रीज हो जाएगा, बढ़ जाएगा, ऑप्शन बी डिक्रीज होगा, ऑप्शन सी सेम रहेगा, option D none of these. तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी सेम रहेगा। ऐसा क्यों होगा? क्योंकि क्या है, अर्थ जो है वो अपने पोल पे घूमेगी, तो इसी के रिस्पेक्ट में घूमती है ना, तो इस पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इसलिए पोल्स पर गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण जो होगा वो सेम रहेगा। तो option C will be the correct answer. अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे। यदि पृथ्वी घूमना बंद कर दे तो जी का मान क्या होगा? ऑप्शन ए इंक्रीज करेगा, ऑप्शन बी डिक्रीज करेगा, ऑप्शन सी सेम रहेगा, ऑप्शन डी जीरो हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए, यदि पृथ्वी घूमना बंद कर दे तो जी का मान बढ़ जाएगा। Option A will be the correct answer. अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे। त्रिज्या आर की वृत्ताकार कक्षा में एक उपग्रह की अवधि टी है और त्रिज्या फोर आर की वृत्ताकार कक्षा में एक अन्य उपग्रह की अवधि क्या होगी? तो मैंने आपको बताया था केपलर्स का थर्ड लॉ, उसमें क्या था कि टी स्क्वायर किसके प्रोपोर्शनल होता है? जो पीरियड अवधि होती है टी स्क्वायर वो रेडियस के क्यूब के बराबर होती है। तो क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है कि मान लो कि ये यहाँ पे सर्कुलर ऑर्बिट है, वृत्ताकार कक्षा है, इसका रेडियस क्या है? आर है, और इसमें एक सैटेलाइट है, सैटेलाइट घूम रहा है, इसका टाइम पीरियड क्या है? टी है। अब एक दूसरा सर्कुलर ऑर्बिट है, इसका रेडियस क्या है? फोर आर है। और हमें क्या निकालना है, इसका पीरियड कितना होगा। तो हमने मान लिया कि इसकी अवधि कितनी है, टी डैश है। तो केपलर्स का थर्ड लॉ क्या बोलता है कि T square proportional to R cube होता है। तो पहले वाले के लिए तो ऐसे ही है, टी स्क्वायर अवधि कितना है, टी है, रेडियस कितना है, आर है। और दूसरे वाले के लिए हमने क्या माना है, अवधि क्या माना है, टी डैश माना है ना। तो इसको लिख सकते हैं T dash square proportional to four R cube. यही बताया था मैंने। हमें टी डैश की वैल्यू निकालनी है टी के फॉर्म में। तो क्या करेंगे, दोनों को डिवाइड कर देंगे। तो क्या क्या लिख सकते हैं इसे, T dash square divided upon T square equal to four R का क्यूब कितना हो जाएगा, sixty four R cube divided upon R cube. R cube से आर क्यू कैंसिल हो गया, क्या आया हमारे पास, T dash square equal to sixty four, sixty four, sixty four T square हो जाएगा यहाँ पे, सिक्सटी फोर टी स्क्वायर। तो यहाँ से टी डैश की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एट टी। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी। टी डैश की वैल्यू कितनी आ जाएगी, T dash equal to eight T, क्योंकि सिक्सटी वन, सिक्सटी फोर का स्क्वायर रूट क्या होता है, एट होता है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा option D will be the correct answer. अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे, जो कि आज का लास्ट क्वेश्चन है। एक पक्षी एक तार के पिंजरे में बैठा है जो एक स्प्रिंग बैलेंस से लटका हुआ है। यदि पंच-, यदि पक्षी पिंजरे के अंदर उड़ना शुरू कर देता है तो स्प्रिंग बैलेंस का रीडिंग क्या होगा? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए कोई बदलाव नहीं होगा, ऑप्शन बी पहले से कम हो जाएगा, ऑप्शन सी पहले से ज़्यादा हो जाएगा, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन बी पहले से कम हो जाएगा, क्योंकि जब वो उड़ने लगेगा तो वो नॉर्मल फोर्स नहीं लगा पाएगा। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, पहले से कम हो जाएगा। और ये किस किस में है, जब तार का पिंजरा हो। तो option B will be the correct answer. तो ये था हमारा पार्ट थ्री। अगर वीडियो पसंद है तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।